हेलो दोस्तों, तो अगर आप भी अपनी वीडियो को रिकॉर्ड अपने ही mobile से करते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बताऊंगा जो आपके कैमरे को और भी अच्छी क्वालिटी में बना देगा। तो गाइज उस ऐप का नाम है ओपन कैमरा। जी हाँ दोस्तों, ये ऐप काफी अच्छा है। जब आप इससे रिकॉर्ड करते हैं तो ये काफी अच्छे क्वालिटी में आपके वीडियो को रिकॉर्ड कर कर देती है। तो दोस्तों अगर आप एक फ्री वीडियो एडिटर ऐप भी खोज रहे हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। वो वीडियो एडिटर है, विदाउट वाटरमार्क है और काफी अच्छे टूल्स भी दिए हैं, काफी अच्छी एडिटिंग भी होती है, तो जाकर आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं अपने mobile के स्क्रीन पे और देखते हैं कि इस ऐप की सेटिंग को कैसे हम कर कर एक वीडियो क्वालिटी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं आरवी शर्मा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel MAHARAJ TECH में। तो Guys, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटे के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियो आपके लिए लाते रहता हूं। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक तो करना एकदम ना भूलें। तो चलिए हम चलते हैं अपने mobile के स्क्रीन पे और देखते हैं।
तो Guys मैं आ गया हूँ अपने mobile के स्क्रीन पे। इसके बाद मैं अपने ओपन कैमरा जो ऐप है उसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिख रहा होगा। तो आपको सबसे पहले ऊपर देख रहे हैं लॉक स्क्रीन का है, तो और इसके बगल में प्लस माइनस का साइन है, उसके बगल में फ्लैश का साइन, उसके बाद सेटिंग का साइन है। और नीचे आप देख सकते हैं कैमरा, वीडियो और गैलरी का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। इस तरह से आपको ये ऑप्शन दिखेगा। तो आपको video recording करना है यूट्यूब के लिए, तो जैसे ये इस पर क्लिक किया, नीचे में आप देख सकते हैं कैमरा ऑन हो गया। अभी आपको बड़े आइकन में कैमरा का नजर आ रहा होगा, उसके बगल में आपको video recording का आइकन दिख रहा है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका video recording ऑप्शन में आप आ जाएंगे। इसके बाद दोस्तों ऊपर सबसे आप देख रहे हैं लॉक स्क्रीन जो है ये किस ऑप्शन के लिए है, तो ये इस ऑप्शन के लिए है Guys कि आपको प्लस माइनस का बगल में साइन दिख रहा है, जब उस पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप अपने कैमरे का ब्राइटनेस वगैरह लो और हाई कर सकते हैं। आप अपने अनुसार कर लेंगे, जैसा आपका रिकॉर्डिंग हो रहा है, जैसा आपका लाइटिंग इफेक्ट है, उसके अनुसार से आप इसे सिलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए इसके बाद मैं इसे लॉक कर देता हूँ। तो उसके बाद आपका mobile कितना भी सेट करे, ये ब्राइटनेस आपका लो और हाई नहीं होगा, जो सेट हो गया उतना ही पर आपका सेट हो जाएगा। तो चलिए अभी मैं इसे हटा देता हूँ। अब आपको उसके थ्री आइकन दिख रहा होगा, उसके बगल में ये फ्लैशिंग का है, तो इस पर आप क्लिक करते हैं और यहाँ पर टॉर्च का ऑप्शन, इस पर क्लिक करते हैं, आपका mobile का फ्लैश जो है वो ऑन हो जाता है। तो चलिए मैं इसे ऑफ कर देता हूँ। इसके बाद जब फ्लैश पे क्लिक करते हैं Guys, यहाँ पे आपको काफ़ी ऑप्शन दिख रहा होगा, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आप ऑप्शन सिलेक्ट करें, जैसे फोकस ऑटो हो गया, या आप ऑटो फोकस ले लेगा, इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। अब मेन मैं आपको बताता हूं दोस्तों सेटिंग। जब आप video recording करते हैं तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है इस ऐप का सेटिंग। तो सेटिंग के ऑप्शन पे आने के बाद आपको सबसे फर्स्ट में दिख रहा होगा फेस डिटेक्शन, तो इसे आप ऑन ऑफ नहीं करें, इसे आप ऑफ ही रखें, काफ़ी बेटर रहता है।
और इसके बाद आपको दिख रहा होगा टाइमर। तो टाइमर में आप जब क्लिक करते हैं, आप video recording के लिए अपने mobile को जब सेट करते हैं तो मान लीजिए पाँच सेकंड मैंने किया और जब भी आप अपना video recording ऑन करेंगे तो ये पाँच सेकंड के बाद आपका वीडियो चालू होगा। तो मैं इसे ऑफ ही रखता हूँ क्योंकि जब मैं वीडियो एडिटिंग करता हूँ उस वक्त जो भी पार्ट जो ख़राब रहता है उसे मैं कट कर देता हूँ एडिटिंग के समय। इसके बाद आप यहाँ पे कोई भी सेटिंग ना करें। अब मैं सीधा आपको वीडियो सेटिंग में ले जाता हूँ। वीडियो सेटिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे आने के बाद, तो वीडियो सेटिंग पे मैं ऑन करता हूँ। इसके बाद सबसे ऊपर आपको दिख रहा है वीडियो रिजोल्यूशन, तो मैं इस पर सिलेक्ट जो कर रखा हूँ वो उन्नीस सौ बीस इंटू एक सौ बीस रखा हूँ। आप अपने mobile के अनुसार रख लें जो भी आप अपना वीडियो रिजोल्यूशन रखना चाहते हैं। अगर नहीं है तो आप ये फुल एच डी उन्नीस सौ बीस और एक सौ एक हज़ार अस्सी रख दें, काफ़ी बेटर रहता है ये। चलिए इसे मैं कैंसिल कर देता हूँ। इसके बाद आप नीचे देख रहे हैं इनेबल डिजिटल वीडियो स्टेबलाइजेशन, इसे आप ऑन ना करें, इसे आप ऑफ ही रहने दें, काफ़ी अच्छा रहता है ऑफ ही में ही। इसके बाद आपको वीडियो फॉर्मेट दिख रहा है, इस पर आप जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे M P E G four H two six four और भी नीचे आपको ऑप्शन दिख रहे होंगे, बट मैं इसे डिफ़ॉल्ट पे ही रखता हूँ क्योंकि ये वीडियो ऑटोमेटिक अपने फॉर्मेट में ले लेता है। अब आपको यहाँ पे दिख रहा है मैक्सिमम ड्यूरेशन ऑफ वीडियो। आप अपने वीडियो को मैक्सिमम ड्यूरेशन कितने देर का रखना चाहते हैं, आप यहाँ पे देखिए नीचे लास्ट जो एक घंटे का है और मैं यहाँ अनलिमिटेड रखता हूँ। अनलिमिटेड में जितने देर का video recording करूँ ये वीडियो कट नहीं होता है। अब उसके नीचे आप देख सकते हैं restart video after maximum duration. जब मैक्सिमम ड्यूरेशन यहाँ पे सेट कर देते हैं गाइज तो आपका कैमरा जो रिकॉर्डिंग करता है वो बंद हो जाता है। तो यहाँ से आप रीस्टार्ट पे जब क्लिक करते हैं तो मान लीजिए 10 मिनट का आप video recording मैक्सिमम रख दिए और यहाँ पे रिपीट 10 मिनट रख दिए, तो जैसे ही वीडियो कट होगा फिर तुरंत वीडियो आपका रीस्टार्ट video recording करना चालू कर देगा। तो मैं इसे डोंट रीस्टार्ट रखता हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे अनलिमिटेड सेट किया हूँ, इस वजह से आप भी अनलिमिटेड सेट रखें और डोंट रीस्टार्ट इसमें रखें। उसके बाद नीचे आते हैं तो आपको दिख रहा है maximum file size of video. तो मैक्सिमम फाइल साइज इस पर जब क्लिक करते हैं तो अपने वीडियो को कितने साइज का रखना चाहते हैं। मान के चलिए आप दो मिनट में वीडियो आपका पाँच सौ एम बी का हो गया, पाँच सौ एम बी आप सेलेक्ट किया, आपका वीडियो तीन मिनट का है तो दो मिनट में ही आपका video recording बंद हो जाएगा। तो मैं इसे हाई रखता हूँ नाइन जी बी। नाइन जी बी में दोस्तों जब वीडियो mobile से रिकॉर्डिंग करता हूँ तो नाइन जी बी कभी आज तक मेरे रिकॉर्डिंग में नहीं गया है, तो इस वजह से मैं मैक्सिमम साइज नाइन जी बी रखता हूँ। अब नीचे आपको दिख रहा है restart on maximum file size, या ऑन या ऑफ आपका जो भी होगा। अब मान लीजिए नाइन जी बी मैं रखा हूँ, उसके बाद भी मान लीजिए नाइन जी बी के बाद मेरा दस जी बी का मान एक चलिए मान के चलिए कभी मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ तो वहाँ पे नाइन जी बी के जगह दस जी बी हो, तो जैसे ही नाइन जी बी होता है फाइल रिकॉर्डिंग तो ये ऑन ऑप्शन रहता है, यहाँ पे जो मैंने ऑन रखा है तो नौ जी बी के बाद फिर डायरेक्ट मेरा जो वीडियो है तुरंत रीस्टार्ट हो जाता है और फिर से शूट करने लगता है। अब नीचे इसके आप देख सकते हैं रिकॉर्ड ऑडियो, तो रिकॉर्ड ऑडियो ये है, इसे अब ऑफ रखेंगे तो जब आप video recording करेंगे उस वक्त आपका ऑडियो रिकॉर्ड नहीं होगा, तो इसलिए इसे ऑन रखेंगे क्योंकि जब video recording करते हैं तो ऑडियो भी रिकॉर्ड हो जाए। मैं mobile से रिकॉर्डिंग करता हूं तो इसलिए इसे ऑन रखता हूं ताकि जब मैं video recording करूं तो मेरा ऑडियो भी रिकॉर्ड हो जाए।
अब नीचे आप देख सकते हैं ऑडियो सोर्स, इस पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ कैम रिकॉर्डर और एक्सटर्नल माइक। जब मैं अपने mobile से ही रिकॉर्ड करता हूँ अपने ऑडियो को तो कैम रिकॉर्डर सेट करता हूँ, और जब मैं बाहर से कोई भी एक्सटर्नल माइक लगाता हूँ तो एक्सटर्नल माइक पे क्लिक करता हूँ, तो जो भी मेरा जो माइक रहता है बाहर से रिकॉर्ड करता हूँ वो यहाँ ले लेता है। अगर आपके पास एक्सटर्नल माइक नहीं है तो मैं नीचे बोया का लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ से जाकर बाई कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा माइक है Guys. तो चलिए अब मैं इसे कट कर देता हूँ। इसके बाद ऑडियो चैनल, तो इस पर आप कोई भी सेटिंग करें, ये डिफ़ॉल्ट है, डिफ़ॉल्ट ही रहने दे इस पर। इसके बाद आपको दिख रहा है lock screen when recording video, तो इसे मैं हमेशा ऑन रखता हूँ। ये ऑप्शन तब काम आता है Guys जब आप रिकॉर्डिंग करते हैं और उस वक्त मान के चलिए आपके mobile में कहीं भी टच होता है, video recording बंद ना हो, तो जब ये ऑप्शन ऑन रखते हैं, कहीं भी आपका टच होता है video recording के शूट के समय, तो जो रिकॉर्डिंग है वो बंद नहीं होता है। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, इसे आप ऑन रखें। इसके बाद वीडियो सबटाइटल है, ये सब वगैरह आपको काम की चीज़ नहीं है, क्योंकि इस पर आप क्लिक करते हैं तो नो सबटाइटल, रिकॉर्ड सबटाइटल, मैं नो सबटाइटल पे ही क्लिक करके छोड़ देता हूँ। इसके बाद जब आप नीचे आते हैं तो यहाँ दे वीडियो वाइब्रेट, इससे जब क्लिक करते हैं तो मैं इसे डिफ़ॉल्ट पे ही रखता हूँ। आप चाहें तो ten M B P S, fifteen M B P S, इस हिसाब से आप अपना क्लिक कर सकते हैं। मैं इसे डिफ़ॉल्ट पे ही रखता हूँ और मैं आपसे भी कहूँगा कि आप इसे डिफ़ॉल्ट पर ही रखें। इसके बाद आपको दिख रहा है वीडियो फ्रेम रेट, तो वीडियो फ्रेम रेट मैं 120 रखता हूँ, आप चाहें तो 100 रख लें या 120 रख लें, आप अपने अनुसार से रख लें। सो मैं तो कहूँगा आप 100 ही रखें, अच्छा रहेगा, तो और 120 भी रखें वो भी अच्छा है। जो भी आप ये दोनों में से चूज कर सकते हैं, क्योंकि इससे वीडियो का फ्रेम रेट जो काफ़ी अच्छा होता है। तो इसे मैं अब कैंसिल कर देता हूँ। अब आप नीचे देख रहे हैं दोस्तों क्रिटिकल बैटरी चेक, तो इसे मैं ऑन ही रखता हूँ, क्योंकि जब इसे ऑन रखता हूँ तो जब मैं वीडियो शूट करता हूँ तो मेरा जो बैटरी है कितना परसेंटेज चार्ज है तो यहाँ पे शो करता है कैमरा में साइड में, तो इसे आप ऑन ही रखिए। अब सबसे नीचे आपको दिख रहा होगा दोस्तों फ्लैश will recording video, इसे मैं ऑफ रखता हूं। और अगर आप ऑन कर देते हैं Guys तो जब video recording करते हैं उस वक्त आपका जो mobile का जो फ्लैश है वो बार बार आपका लाइट जलेगा और बार बार लाइट बुझेगा, तो मतलब ऑन ऑफ होते रहेगा। तो इसलिए मैं इसे ऑफ रखता हूँ, क्योंकि अगर मैं ऑन कर देता हूँ तो जो भी मैं video recording करूँगा उसमें लाइट का जो इफेक्ट है वो चेंजिंग दिखेगा, इस वजह से मैं इसे ऑफ रखता हूँ। तो ये सारे ऑप्शन करने के बाद Guys अब आपका जो शूट है, जैसे मैं बैक कर देता हूँ, अब आप यहाँ से जब शूट करेंगे तो काफ़ी अच्छी रिकॉर्डिंग होगी।
तो दोस्तों इस तरह से आप अपने ओपन कैमरा ऐप को सेटिंग कर लें और अपने वीडियो को एक बेस्ट क्वालिटी दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।